देश की ख्यात कथावाचक जया किशोरी शुक्रवार को इन दौर में मीडिया से मुखातिब हुई अपनी सरलता और सादगी पून अंदाज के लिए जानी पहचानी जाने वाली जया ने मीडिया के सवालों के जवाब देते हुए कहा कि महज 6 साल की उम्र से वो इस तरह से भागवत कथा पढ़ने की शुरुआत की थी जो अब तक अनवरत जारी है जबकि कठुआ रेपकांड जैसी बुराईयों को लेकर भी उन्होंने दुख व्यक्त किया और अपनी कथा के दोरान भी बेटी बचाओ और कन्या के खिलाफ जागरुकता लाने की बात पर जोर दिया बेटी से जुड़ी हो एक हर घटनागर कुछ गलत होता है उचाए ये घटनाए हो या भुरून हत्या तक हो जो हम बच्चियों को बाहर क्या अंदर गर्ब के अंदर ही मार देते हैं उन्हें बाहर निकलने में तो उस चप के लिए बहुत दुख होता है और क्योंकि खुद एक बेटी हूँ तो मुझे हम फील कर सकते हैं उसे कितना बुरा लगता है तो उसके लिए मैं अपनी कथाओं में जरूर कहती हूँ या दो उद्देश्य मैं लेकर चलती हूँ एक ग्रून हत्या है बेटी परंपरा पर भी जोर दिया ये आज आनंद प्राप्त करने के लिए बहुत जरूरी है जब प्रिदाश्रम की बात करती हूँ तो मैं माता पिता या परिवार से जुड़ी हूई बाते करती हूँ कि परिवार कितना जरूरी है माता पिता कितने जरूरी है बुजर्ग कितने जरूरी है आज दादी जी दादा जी होते हैं तो संसकार मिलते हैं बच्चों को एक अलग सीख माता पिता से अलग सीख मिलती है बुजर्गों से अलग सीख मिलती है युवाओं से अलग सीख मिलती है तो इसलिए जब पूरा परिवार होता है जॉइन फैमिली में तब बच् नारायन्ट सेवा संस्थान से जुड़ी जयाकिशोरी ने कहा कि वो परोपकार के कामों के लिए धर्म आध्यात्म के शेत्र में काम करती है। मीडिया से चर्चा के दौरान उन्होंने एक भजन गाकर पत्रकारों को भी आध्यात्म से जोड़ने का अंदाज पेश किया। वो यह सब धर्म के लिए नहीं कर रहे हैं उनका घर उससे चल रहा है, उनके बच्चे उससे पड़ रहे हैं। तो हमारी जितनी भी रहती है उनकी फीस है कि वो जो हमारे साथ नितिना अटिका हैं, साउण वाले हैं। प्लस हमारे जो भी राशी आती है, मैं नारेण सेवा संस्तान के साथ जुड़ी हूँ, वहाँ फ्री में बच्चों के जो हैंडीकैप्ट हैं, जिसे दिव्यांग कहते हैं, दिव्यांग शब्द मिला है सरकार से, उनके फ्री में ऑपरेशन्स होते हैं, तो वह राशी वहाँ जाती है, उन बच्चों के लिए, उनके ऑपरेशन्स के लिए। हो, तुम हमारे ही रहोगे, ओ मेरे प्रियतम। Bureau Report, MP News, Indore